नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का उड़ान IAS एकेडमी के छत्तीसगढ़ समसामयिकी प्रश्नोत्तर श्रृंखला में। आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए जानकारी है, नौ वर्षों की हम निरंतर सफलता को बनाए रखते हुए इस बार पुनः आप सभी लोगों के लिए लेकर आए हैं cgpsc pre हेतु ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। इस टेस्ट सीरीज में आपको प्राप्त होते हैं कुल इक्यावन टेस्ट, जिसमें प्रश्नों की संख्या है इक्यावन सौ और इन सभी प्रश्नों के जो उत्तर है आपको वीडियो एक्सप्लेनेशन के माध्यम से दिए जाएंगे। यह टेस्ट सीरीज बिल्कुल नाम मात्र के शुल्क पर अभ्यर्थियों को प्राप्त होंगी। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दूरभाष नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और साथ ही ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के लिए वेबसाइट पर रजिस्टर कर सकते हैं। एक महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट भी है कि छत्तीसगढ़ समसामयिकी विशेषांक अब आपके नजदीकी बुक डिपो पर उपलब्ध हो चुकी है। आपको विदित है कि लगभग 10% से अधिक प्रश्न कहां से आते हैं, छत्तीसगढ़ समसामयिकी पर आधारित होते हैं। उसी को देखकर इस उड़ान समसामयिकी विशेषांक को बनाया गया है। और वो अच्छी बात यह है कि अब ये समसामयिकी आपके राज्य के सभी प्रमुख बुक डिपो पर उपलब्ध हो चुकी है। दोस्तों, आज की कड़ी का हमारा पहला प्रश्न है, छतौड़ा, घाघरा, गांगी रानी ये सभी रामायणकालीन स्थल किस जिले में स्थित हैं? ठीक है, मैं आपको पिछली कड़ी से बताते आ रहा हूं कि क्या चालू हो चुका है, रामवन पथ गमन के लिए पर्यटन रथ यात्रा शुरू हो चुकी है, जो कि छत्तीसगढ़ के दक्षिण भाग से और उत्तर भाग से क्या होगी, आएगी और कहां मिलेगी, चंद्रखुरी में मिल जाएगी। तो जो उत्तर भाग से चालू हो रहा है कोरिया से, वो हरदी हरचौका से चालू हो रहा है, सीतामढ़ी हरचौका भी बोलते हैं उसे, वहां से वो शुरू हो रहा है। तो आप सभी को तो पता ही है कि वो कहाँ है, कोरिया में स्थित है। इसके साथ ही आप रामायणकालीन और स्थलों के नाम रखेंगे, याद रखेंगे, जो है छतौड़ा, घाघरा और गांगी रानी। क्वेश्चन है Chhataura, Ghaghara, Gangi Rani are all these Ramayana sites in which district? ठीक, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, कोरिया। ठीक है, तो कोरिया में ये तीनों साइट उपलब्ध हैं, जो कि किससे संबंधित है, रामायण काल से संबंधित है। अगला प्रश्न हमारा इसी पर है कि अपने वनवास के दौरान राम जी ने छत्तीसगढ़ में प्रवेश किस स्थल से किया था? ठीक, मतलब छत्तीसगढ़ में राम जी का प्रवेश स्थल क्या है? जब उन्होंने क्या किया था अपने वनवास के दौरान, जब वो अयोध्या से निकले तब वो छत्तीसगढ़ से होते हुए गुजरे थे, तो छत्तीसगढ़ में उन्होंने किस स्थान से छत्तीसगढ़ में प्रवेश किया था? From which place did Ram ji enter Chhattisgarh during his exile? ठीक है, तो पहला ऑप्शन है गांगी रानी, दूसरा है हरचौका, तीसरा है देवगढ़ और चौथा है घाघरा। याद रखिएगा दोस्तों, इसका जो उत्तर है वो है हर चौका, सीतामढ़ी हर चौका या हर चौका ही कहेंगे इसे। यहीं से हमारा क्या है, पर्यटन रथ यात्रा भी शुरू हो रहा है कोरिया जिले से। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए पर्यटन यात्रा। मैं आपके लिए हर कड़ी में आपके लिए क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं, कुछ भी अपडेट होता है उसके बाद तुरंत इस पर एक क्वेश्चन जरूर आएगा। ठीक है, तो इसे कभी छोड़िएगा मत।
अगला प्रश्न हमारा है खिलाड़ी के ऊपर कि दिव्यांग खिलाड़ी श्री अमित सिंह जी किस खेल से संबंधित है? Disable player mister Amit Singh is related to which sport? पहला ऑप्शन है कुश्ती से है, दूसरा है शतरंज से है, तीसरा है पुशअप है, चौथा हॉकी। तो इनका जो संबंध है दोस्तों वो पुशअप से है। ठीक, ये राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पर कई मेडल जीत चुके हैं इस खेल में और इन्होंने अभी राज्यपाल जी से क्या है भेंट मुलाकात की थी। ठीक है, तो याद रखिएगा श्री अमित सिंह जी किस खेल से संबंधित है, वो पुशअप के खेल से संबंधित है। अगला प्रश्न है हमारा, राम वन पथ गमन टूरिस्ट रथ यात्रा will not pass through which district. ठीक है दोस्तों, तो ये उत्तर से शुरू हो रहा है, तो उत्तर के अभी राज्यों को मैंने इसमें शामिल किया है। तो उत्तर में यह कोरिया से, फिर सूरजपुर से, फिर सरगुजा से, फिर जसपुर से, फिर रायगढ़ से होकर गुजरेगी। मतलब ये कोरबा से होकर नहीं जाती है, मतलब कोरिया, सूरजपुर, सरगुजा, ठीक, यहां से होकर गुजरती है, कोरबा से होकर नहीं गुजरती ये रथ यात्रा। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा कोरबा। हमारा अगला प्रश्न है, राज्य का पहला गोधन एम्पोरियम किस स्थान पर खोला जा रहा है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि गोधन न्याय योजना भी चल रहा है, उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है कि गोधन एम्पोरियम, गोधन न्याय योजना से ही क्या बनाया गया है, गोधन एम्पोरियम बनाया गया है। इस एम्पोरियम में क्या होगा कि गोबर से बने हुए, ठीक, लकड़ी बिकेंगे, गोबर से बने हुए सीख बिकेंगे, ठीक, अगरबत्ती बनेगी, बहुत कुछ बनेगा जो कि क्या होगा, गोबर से रिलेटेड होगा। महिला स्वयं सहायता समूह इस पर क्या होंगी, कार्यरत होंगी, लोगों को रोजगार भी मिलेगा, ठीक, वातावरण भी शुद्ध होगा और लोगों के पास क्या है, पैसा भी आएगा, वेल्थ भी बढ़ेगा, प्रॉस्पेरिटी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आएगी आपको। बहुत अच्छी यहाँ पर राज्य सरकार की पहल है। ठीक, क्वेश्चन है, in which place is the state first Godhan emporium being open. तो दोस्तों हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी अभी पांच दिन के लगभग कहाँ है, सरगुजा प्रवास पर है, सरगुजा संभाग के प्रवास पर है। ठीक, तो उन्होंने इस प्रवास के दौरान क्या किया है, छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर शहर में क्या खोला है, एक गोधन एम्पोरियम का लोकार्पण किया है। ठीक, तो याद रखिएगा जो गोधन एम्पोरियम है, ठीक, वो कहां पर स्थित है, वो स्थित है अंबिकापुर में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। छत्तीसगढ़ी शब्द बछर का हिंदी अर्थ है। ठीक, इस शब्द का भी बहुत ज्यादा प्रयोग हो रहा है। रीजन क्या है, छत्तीसगढ़ के सरकार, वर्तमान सरकार के क्या है, दो साल पूरे हो चुके हैं, तो दो बछर, ठीक, उसमें बहुत ज्यादा क्या है, नाम आ रहा है, दो बछर अबड़ सुघर। ठीक है, तो इसका मतलब आप इसका आंसर समझ गए होंगे कि बछर का अर्थ क्या होना चाहिए, यहां पास वर्ष होना चाहिए। याद रखिएगा बछर का अर्थ होता है वर्ष या साल। ठीक है, बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ विधानसभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? छत्तीसगढ़ विधानसभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? ठीक, जैसे हमारी पहली विधानसभा सन 2000 में बनी थी, सन 2000 में क्या था, पहला विधानसभा बना था। 1 नवंबर को हम अलग हुए और इसके बाद हमारा पहला विधानसभा बना। इस प्रथम विधानसभा का बैठक पूछ रहा है कहाँ हुआ था। ठीक, तो क्वेश्चन है, when was the first session of the Chhattisgarh legislative assembly held.
ठीक, यहाँ पर सभी जगह 2000 आएगा ऑप्शन में। ठीक है दोस्तों, तो पहला ऑप्शन है हमारे पास 14 से 19 दिसंबर, दूसरा ऑप्शन है 14 से 20 दिसंबर, तीसरा है 14 से 21 और पांचवा है 15 से 19 दिसंबर 2000। ठीक, जो जो पहला हमारा जो विधानसभा का जो सत्र है वो विधानसभा में नहीं लगा था, वो लगा था आर के सी राजकुमार कॉलेज में, जो कि रायपुर में स्थित है। ठीक, यहाँ पर क्या हुआ था, 14 से 19 दिसंबर को छत्तीसगढ़ के प्रथम विधानसभा का प्रथम सत्र आयोजित किया गया था 14 से 19 दिसंबर सन 2000 को। ठीक, तो याद रखिएगा अभी वर्तमान में भी वही डेट चल रहा है 14 से 19 दिसंबर। ठीक है, तो इस कारण से ये क्वेश्चन पूछा गया। अगला प्रश्न है जो कि आप सभी लोगों के लिए क्या है, एक ब्रेन बूस्टर है, जिसका आंसर आप कहाँ करते हैं हमेशा की तरह कमेंट बॉक्स में इसका आप आंसर कीजिएगा। रीजन साफ बात है कि 15 दिसंबर, ठीक है, कौन हमारे लौह पुरुष का क्या है, पुण्यतिथि है, इस कारण से ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हमारे लिए कि राज्य के सरदार वल्लभ भाई पटेल शक्कर कारखाना का निर्माण किस वर्ष किया गया। ठीक, आप सभी को विदित ही होगा कि ये शक्कर कारखाना कहाँ है, कौन से जिले में है, ये भी कमेंट कीजिए आप। ठीक है, ये भी कमेंट कीजिए कि ये कौन से जिले में है और इसका गठन क्या है, किस वर्ष किया गया था। और हमारे यहाँ कितने शक्कर कारखाने हैं टोटल, 4 शक्कर कारखाने हैं, जो कि 2 कहाँ हैं, कबीरधाम जिले में है और एक है हमारा सूरजपुर और एक है हमारा बालोद जिले में। ठीक, तो ये 4 हमारे पास शक्कर कारखाने हैं, उसमें से जो सरदार वल्लभ भाई पटेल शक्कर कारखाना है वो किस जिले में स्थित है और उसका गठन कब किया गया, ये आप आंसर कमेंट बॉक्स में अवश्य करेंगे। ठीक, in which year was the Sardar Vallabh Bhai Patel sugar factory of the state constructed. पहला ऑप्शन है 2015, दूसरा है 2016, तीसरा है 2017 और चौथा है 2018। ठीक, आंसर आप नीचे कीजिए। हमारा अगला प्रश्न है, माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा सूरजपुर प्रवास के दौरान किन स्थलों को क्रमशः अनुभाग और तहसील बनाने की घोषणा की है। अभी वर्तमान में माननीय मुख्यमंत्री जी सूरजपुर के जिले के क्या थे, प्रवास पर थे। उन्होंने वहां पास दो क्षेत्रों को क्या किया है, दो एरिया को, ठीक, एक को अनुभाग बनाने के लिए बोला है और एक को क्या है, तहसील बनाने की घोषणा की है। तो उसी पर यह प्रश्न, अभी यह बना नहीं है, इसके लिए नोटिफिकेशन नहीं है, लेकिन यहाँ पर क्या है, माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा घोषणा कर दी गई है। During his stay in Surajpur, the Chief Minister has announced which places to be division and tehsil respectively. पहला ऑप्शन है ओडगी, दूसरा है यहाँ पास इसके साथ तहसील में डुमरिया, ठीक, फिर है बिहारपुर डुमरिया, ओडगी बिहारपुर और भैयाथान बिहारपुर। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा इसका जो उत्तर है मैं बता रहा हूं आपको, ठीक, यह याद रखना है आपको कि यह है भैयाथान और बिहारपुर। वर्तमान में सूरजपुर में कितने यहाँ पास तहसील हैं और कितने विकास खंड हैं? ठीक, 7 तहसील और 7 विकास खंड हैं। कहाँ? सूरजपुर में। और वो कौन कौन से हैं? पहला है हमारा सूरजपुर, ओड़गी, भैयाथान, प्रेमनगर, रामानुजनगर और प्रतापपुर। अभी एक नवीन तहसील बना है, वो है लटोरी। तो तहसीलों की संख्या कितनी है? सात है। ये छह के छह पूरे के पूरे क्या है? विकास खंड है। तो विकास खंड की संख्या कितनी? छह। तहसील की संख्या कितनी? सात। अनुभाग की जो संख्या है, जो अनुभाग है उसकी संख्या भी तीन है। इसमें से एक अनुभाग बनाया जाएगा अब किसे? भैया थान को। और एक नई तहसील की घोषणा जो की है वो कौन सा है? बिहारपुर की घोषणा की है। ठीक है दोस्तों, पिछली कड़ी में एक यहाँ पर बोलते समय मिस्टेक हुआ कि 27 तहसीलों का नोटिफिकेशन 11 नवंबर को आया था। ठीक, हो सकता है 27 बोला गया है मेरे द्वारा। ठीक, इसे आप 23 याद रखिएगा कि वो 23 तहसील थे। ठीक, एक सौ चौवन तहसील पहले ही हमारे यहाँ घोषित हो चुके थे राजपत्र के द्वारा। फिर 23 तहसीलों का जो घोषणा पत्र आया राजपत्र में वो था 11 नवंबर को। ठीक है, उस 23 में बिहारपुर शामिल नहीं है ना, उस 23 में बिहारपुर शामिल नहीं है। यहाँ पर क्या है, 23 तहसील 11 नवंबर को माने एक नया तहसील बनाने की घोषणा कर दी है, वो कौन सा रहेगा? भैया सॉरी कहाँ, सूरजपुर में रहेगा। ठीक, अभी वर्तमान में क्या स्थिति है? वर्तमान में सूरजपुर में सात तहसील हैं और छह विकास खंड हैं। ठीक, अनुभाग की संख्या कितनी है अभी? ये तीन है। अच्छा, ये भी जानने वाली बात है कि अनुभाग होता क्या है। जिले के नीचे आते हैं अनुभाग, ठीक है, जिले के नीचे क्या आते हैं? अनुविभागीय अधिकारी बोलते हैं ना, अनुभाग। फिर कहीं आता है क्या? तहसील। फिर आता है क्या? तहसील। फिर बनाए जाते हैं उप तहसील। ठीक, फिर बनाया जाता है राजस्व ग्राम या ग्राम पंचायत जिसको बोल देते हैं, राजस्व ग्राम बनाए जाते हैं। तो ये सीक्वेंस होता है किसी भी राजस्व प्रशासन में। ठीक, बढ़ते हैं हमारे आज की कड़ी का अगले प्रश्न की ओर, और ये अंतिम प्रश्न भी है आज का कि राज्य का प्रथम फिल्म सिटी किस स्थान पर बनाया जाना प्रस्तावित है। ठीक, बहुत अच्छी पहल है कि फिल्म सिटी हमारे राज्य में बनेगा। ठीक, इससे बहुत फायदे होंगे, कला के क्षेत्र में जितने भी विभूतियां उनको सम्मान प्राप्त होगा। ठीक, यहाँ पर कला का बहुत ज्यादा क्या होगा, बढ़ावा मिलेगा, छत्तीसगढ़ी को बढ़ावा मिलेगा। ठीक, प्रॉस्पेरिटी भी आएगी, आसपास के जनता का विकास भी होगा, लोगों का, हमारे राज्य का नाम भी होगा। तो बहुत ज्यादा फायदे हैं इससे। In which place is the first film city of the state propose to be made. ठीक है, मतलब किस स्थान पर बनाया जाना प्रस्तावित है या घोषित किया गया है फिल्म सिटी का। पहला ऑप्शन है नया रायपुर या नवा रायपुर उसे बोलते हैं। ठीक, फिर है रायपुर, फिर है राजनांदगांव और यह है चौथा भिलाई। याद रखिएगा राजनांदगांव में क्या है, इंदिरा कला विश्वविद्यालय है, वहां पर ये बनना प्रस्तावित बिल्कुल नहीं है। ये रायपुर में भी प्रस्तावित नहीं है, ये प्रस्तावित है कहाँ, नवा रायपुर में, अटल नगर में, पुरखौती टांगना के बगल में इसके लिए क्या है, जमीन अलॉट किया जाना प्रस्तावित हो रहा है। ठीक है, तो हो सकता है कि हमारे फिल्म सिटी कहाँ बनेगी अभी, वो नवा रायपुर में बनेगा ही बनेगा।
दोस्तों, छत्तीसगढ़ समसामयिक प्रश्नोत्तर श्रृंखला के आज की कड़ी का ये आंसर की रहा। आशा करता हूं कि आप सभी को ये 10 प्रश्न पसंद आए होंगे। पसंद आने पर आप इसे जरूर लाइक करें और क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर आप कमेंट में आंसर करें, कमेंट बॉक्स में आंसर करें और साथ ही हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी जितनी भी वीडियोस YouTube चैनल पर आ रही हैं वो छात्र हित में हैं और वो आने वाली आपकी विभिन्न परीक्षाओं में क्या होंगी, बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होंगी। इसलिए फौरी तौर पर आपको उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो, इसलिए आपको उसे सब्सक्राइब करना आवश्यक हो जाता है। और हमारे इस वीडियो को क्या करें, अधिक से अधिक अभ्यर्थियों के साथ शेयर करें ताकि हमारे इस पहल का बहुत अधिक लोगों तक क्या हो सके, लाभ पहुंच सके। मैं मिलता हूं आपसे कल की कड़ी में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।